देहात के पत्र को उत्तर देते हुए शहर ने क्या लिखा, यह देखते हैं। दिनांक 15 अगस्त 2017 प्रिय मित्र देहात, नमस्कार। आज स्वतंत्रता दिवस है, इस उपलक्ष्य में हार्दिक बधाई। पत्र मिला, तुम्हारी प्रगति के बारे में जानकर खुशी हुई। मित्र, परिवर्तन सृष्टि का नियम है, भला तुम्हारी स्थिति क्यों न बदलती? धीरे धीरे और भी विकास होगा। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए। माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए, ऋतु आए फल होए। माना कि कुछ परेशानियाँ हैं, वहाँ के परिवार तेज़ी से मेरे यहाँ आ रहे हैं, परंतु यहाँ आकर भी वह सब कहाँ सुखी है? चिराग तले अंधेरा है। जिन बस्तियों में, जिन हालातों में वे रहते हैं, तुम सुनोगे तो और बेचैन और व्यथित हो जाओगे। मेरे यहाँ की दिन ब दिन बढ़ती भीड़ से मैं परेशान हो उठा हूँ। जिस चमक दमक की तुम बात कर रहे हो, वह सबको कहाँ उपलब्ध है? तुम्हारे यहाँ से जो यहाँ आते हैं, कई बार बाद में पछताते भी हैं। मैं चाहता हूँ कि तुम अपने लोगों को समय रहते अपना महत्व समझाओ। छोटा परिवार सुखी परिवार की बात अब उनकी समझ में आ जानी चाहिए। तुम उन्हें बुराइयों से दूर रखकर विभिन्न व्यावसायिक कौशलों, कंप्यूटर संबंधी जानकारी विकसित करने की तरफ़ ध्यान दो। खेल तो ग्रामीण जीवन की आत्मा है। दौड़ना, तैरना, पेड़ों पर चढ़ना उतरना तो वहाँ के बच्चों की रग रग में रचा बसा है। आज कितने विख्यात खिलाड़ी गाँव से ही आगे बढ़े हैं। उनको प्रोत्साहित करना तुम्हारी नैतिक ज़िम्मेदारी है। खेल संबंधी मार्गदर्शन देकर हमारा देश अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रगति कर सकता है। अपने गाँव को एक परिवार समझकर उसे विकसित करने का प्रयत्न करना होगा। तुम्हारी और मेरी समस्या का मूल कारण दिनों दिन बढ़ती आबादी, अशिक्षा और गरीबी है। मेरे यहाँ लोग रोज़गार की तलाश में आना कम कर दे। तुम गाँव वालों को सहकारिता का महत्व समझाओ। सहकारिता का, सहकारिता पर आधारित छोटे छोटे व्यवसाय तुम अपने यहाँ शुरू करवाओ, ताकि कृषि आधारित अनेक लघु फल उद्योग, फलोद्योग और औषधीय वनस्पतियों की खेती, पशुपालन जैसे अनेक व्यवसाय शुरू किए जा सकते हैं। अरे भाई देहात, कितने भाग्यशाली हो।
कि तुम प्रदूषण मुक्त वातावरण में रहते हो। खुला खुला परिसर, न धुआँ, न वाहनों की चिल्लपों, हरे भरे पेड़, ये सब चीज़ें तुम्हारे पास हैं। रात में तारों भरा आसमान तो सवेरे उगते सूरज के दर्शन कितने सहजता सरल सरलता से हो जाते हैं। हम तो इमारतों के जंगल में बदल गए हैं। खुला आसमान, बड़ा मैदान हमारे लिए कितने अनमोल एवं दुर्लभ हो गए हैं, ये तुम नहीं समझ सकते। तुम्हारे तहसील और क्षेत्र के लोगों को चाहिए कि वे अपने क्षेत्र का सर्वांगीण विकास करने के लिए अपने जनप्रतिनिधियों का सहयोग ले। तुम्हारे यहाँ जो बच्चे विद्यालय में पढ़ रहे हैं, यदि अभी से उन्हें सही दिशा, उचित मार्गदर्शन दिया जाए तो भविष्य में वे ही हम सबकी व्यथा कम कर सकते हैं। वे ही हमारे आशास्थान हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि उन पर अवश्य ध्यान दिया जाएगा। तुम्हारा अपना शहर। शहर ने स्वतंत्रता दिवस की बधाई देते हुए पत्र की शुरुआत की है और समझाया है कि धीरे धीरे तुम्हारा भी विकास होगा। यह समझ, समझाने हेतु दो पंक्तियाँ भी शहर ने लिखी है। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। इसका अर्थ है, मेरे मन धीरे धीरे मिलेगा, धीरज रखो, हर काम धीरे धीरे होता है। माली कितने भी घड़े पानी पौधे को दे, पर फल तो तभी आता है जब उस फल की ऋतु होती है। और आगे पत्र में शहर लिखता है कि मेरे यहाँ भी भीड़ बढ़ रही है। जिस चमक दमक की बात तुम कर रहे हो या जिसे देखकर लोग यहाँ आते हैं, उन सबको वह कहाँ मिलती है? कई बार उन्हें झुग्गी झोपड़ियों में रहना पड़ता है और पछताता, पछताना भी पड़ता है। इससे अच्छा है लोग गाँव में ही रहकर उन्नति करें, व्यावसायिक कौशल सीखे, खेलों को बढ़ावा दे, क्योंकि गाँव के बच्चे तैराकी, दौड़ जैसे खेलों में अव्वल होते ही है, बस उन्हें सही मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है, जो उन्हें देनी चाहिए। वे वैश्विक स्तर पर भी उन्नति कर सकते हैं। खेती पर आधारित लघु उद्योगों की शुरुआत भी हो सकती है। शहर ने गाँव के उसके बलस्थानों से भी अवगत कराया है, जैसे गाँव में आज भी सच, स्वच्छ हवा है, प्रदूषण नहीं है, जबकि शहर इमारतों का जंगल बन चुका है। शहर की अपनी समस्याएँ हैं। वाहन, कारखानों से होने वाला प्रदूषण, गंदगी, ऐसी कई सारी समस्याएँ शहर के भी है। शहर का सुझाव है कि गाँव के लोग वहाँ के जनप्रति प्रतिनिधि मिलकर गाँव के बच्चों का सही मार्गदर्शन करें और साधन उपलब्ध कराएँ। तो यही बच्चे आगे चलकर आबादी, अशिक्षा, गरीबी जैसी देहात और शहर दोनों की समस्याएँ समाप्त कर सकते हैं।